तो यार दोस्तों यहाँ पर अगर आपके पास Poco X3 का डिवाइस है, यहाँ पर आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है miui 13 update को लेके, उस न्यूज़ के बारे में आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर Poco M2 के लिए भी न्यूज़ है miui 13 update को लेके, इसके बारे में भी बात करेंगे। इसके अलावा कौन से डिवाइस जिनको आज अपडेट्स देखने के लिए मिले उन डिवाइस के बारे में बात करेंगे, और जिन डिवाइस को अभी तक अपडेट नहीं मिले यानी कि पायलट यूजर को मिले सभी लोगों को कब तक मिलेंगे इसके बारे में बात करेंगे। तो अगर आप लोग Xiaomi का डिवाइस यूज़ करते हो दोस्तों वीडियो को पूरा एंड तक देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अब यहाँ पर मैं बात करूँ सबसे पहले अपडेट की, तो सबसे पहले मैं बात करूँगा Redmi 9 Prime के बारे में। तो दोस्तों अगर आपके पास Redmi 9 Prime का डिवाइस है तो आप लोगों को पता है कि इंडिया में miui 12.5.5.0 का एक अपडेट इंडिया में रोल आउट किया गया कि ये अपडेट सिर्फ पायलट यूजर को अभी तक देखने के लिए मिला है। तो सभी लोग को ये अपडेट कब तक देखने मिलेगा, क्योंकि अभी भी कुछ यूजर के कमेंट आ रहे कि हमें ये अपडेट नहीं मिला, क्या आप लोग इसको मैनुअली अपडेट कर सकते हो। तो मैं आपको बता दूं Redmi 9 Prime के लिए जो अपडेट रिलीज किया गया आप लोग फिलहाल इसको मैनुअली अपडेट नहीं कर सकते हो। हालांकि इसकी जो लिंक्स है मैंने ऑलरेडी अपने TELEGRAM CHANNEL पर प्रोवाइड करा दी है, बट आप लोग फिलहाल आप लोग इसको मैनुअली अपडेट इसलिए नहीं कर पाओगे क्योंकि ये जो अपडेट है अभी पायलट यूजर को देखने के लिए मिला है। अगर आप लोग डाउनलोड करके ट्राई करोगे तो आपका डेटा वेस्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर ये जो अपडेट है इसके लिए कम से कम आपको पाँच या छः दिन का वेट करना पड़ेगा। पाँच या छः दिन में ये अपडेट आप लोग को पब्लिकली मिलना स्टार्ट हो जाएगा, पार्शियली रिलीज किया जाएगा, उसके बाद ऑल पब्लिक यूजर को बैचेस में रोल आउट होना स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद आप लोग इजीली आप लोग इसको मैनुअली भी अपडेट कर सकते हो। बाकी इस अपडेट के लिए आप लोगों को थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, अभी कुछ ही यूजर को ये अपडेट देखने के लिए मिला है। इसके अलावा यहाँ पर Redmi 9 Prime का जो ग्लोबल वेरिएंट है उनके लिए भी मैं आपको एक ही चीज़ बोलूँगा, आप लोग को भी पायलट यूजर को मिला है, पाँच या छः दिन का वेट करो, आप लोग को अपडेट मिलना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर मैं बात करूँ Poco X3, तो यहाँ पर आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है क्योंकि Poco X3 के लिए miui 13 update ready हो चुका है, बहुत ही जल्द अपडेट रोल आउट होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर स्क्रीन पर आप लोग देख सकते हो ये ऑफिशियल न्यूज़ है, मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे कि आप लोग देख सकते हो Poco X3 NFC miui 13 update is ready, यानी कि Poco X3 आप लोगों को पता होगा Poco X3 NFC global variant है और Poco X3 Indian variant है। तो यहाँ पर सबसे पहले कोई भी अपडेट आता है ग्लोबल साइड में मिलता है, उसके बाद अपडेट इंडिया में देखने के लिए मिलता है। तो ग्लोबल के लिए ही सबसे पहले अपडेट आएगा और उसका जो बिल्ड नंबर है वो भी सामने आ चुका है, miui 13.0.1.0 का बिल्ड नंबर है। तो आप लोग को इंतजार करना पड़ेगा, अपडेट रेडी हो चुका है, बस आप लोगों को थोड़ा सा वेट करना है। ये अपडेट आप लोगों को जल्दी रोल आउट होने वाला है अगस्त के आसपास, तो थोड़ा सा वेट करो और उसके बाद फिर ये अपडेट इंडिया में मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो गुड न्यूज़ है Poco X3 user के लिए कि अब आप लोग को miui 13 update जल्दी ही देखने के लिए मिलने वाला है, अपडेट रेडी हो चुका है। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर बात करूँ Poco M2 की, तो Poco M2 के लिए भी आप लोगों को पता होगा miui 13 को लेके एक ऑफिशियल न्यूज़ आई थी, तो उसके बारे में मैं आपको यहाँ पर बताया। तो दोस्तों यहाँ पर जो Poco M2 का अपडेट है आप लोगों को पता है अभी तक इंडिया में कोई नया सिक्योरिटी अपडेट फिलहाल देखने के लिए नहीं मिला है, लेकिन यहाँ पर आप लोगों को miui 13 का अपडेट जल्दी ही देखने के लिए मिलने वाला है और ये अपडेट कब मिलेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो ये अपडेट आपको अगस्त के स्टार्ट में रोल आउट कर दिया जाएगा, यानी कि बिगनिंग ऑफ अगस्त यहाँ पर लिखा गया है, यानी कि अगस्त के आसपास आप लोग मिड अगस्त का टाइम पकड़ के चलो, मिड अगस्त के आसपास Poco M2 में miui 13 update roll out होना स्टार्ट हो जाएगा इंडिया में। और इसका जो बिल्ड नंबर है आप लोग को पता होगा, इसके बारे में मैंने पहले भी आप लोगों को बता दिया था, इसका बिल्ड नंबर भी सामने आ चुका है, जैसे कि स्क्रीन पर आप लोग देख पा रहे हो miui 13.0.2.0 का ये बिल्ड नंबर देखने के लिए मिल जाता है। तो ये बिल्ड नंबर का अपडेट आप लोग के लिए रोल आउट होने वाला है। तो कुछ दिन का और वेट करना है Poco M2 के लिए भी, miui 13 को लेकर अपडेट आने वाला है, बहुत ही जल्द ऑफिशियल न्यूज़ है, आ चुकी है, मैंने बता दिया। Poco M2 Pro की बात करूँ तो Poco M2 Pro के लिए भी एक जल्दी कोई ना कोई न्यूज़ निकल के आने वाली, क्योंकि जब Poco M2 के लिए अपडेट आने वाला है तो Poco M2 Pro के लिए भी जल्दी अपडेट आने वाला है, बट उसके बारे में अभी कोई ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन आई नहीं है। जैसे कोई न्यूज़ आएगी मैं आपको डेफिनेटली वीडियो के जरिए इन्फॉर्म कर दूंगा। तब तक के लिए TELEGRAM CHANNEL को जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर अगर आपके पास Redmi Note 10S का डिवाइस है तो यहाँ पर अब आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है, क्योंकि आप लोगों को पता है Redmi Note 10S के लिए लगभग सभी कंट्री में miui 13 update मिल चुका है, इंडिया में भी मिल चुका है। लेकिन जिन भी डिवाइस में miui 13 update मिला है तो उनको बग्स फेस करने पड़े, काफ़ी सारे बग्स देखने के लिए मिले, इंडिया में भी काफ़ी लोगों को बग्स देखने के लिए मिले। तो आप लोग के लिए एक नया अपडेट लगभग तैयार हो चुका है, आप लोग के लिए बहुत ही जल्द एक नया अपडेट रोल आउट होने वाला है Redmi Note 10S के लिए। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो new Redmi Note 10S miui 13 update that fix annoying bug in coming soon, यानी कि जो भी बग्स वगैरह है उसको फिक्स करने के लिए एक नया अपडेट आप लोग को रोल आउट किया जाने वाला है जल्दी। तो बहुत ही जल्दी ये अपडेट रोल आउट किया जाएगा, कमिंग सून है, मतलब ये अपडेट एनी टाइम रिलीज हो सकता है। और इंडिया में भी Redmi Note 10S के लिए miui 13 का एक नया अपडेट आप लोग के लिए रोल आउट किया जाएगा। तो अगर आप लोग को बग्स वगैरह फेस करने पड़ रहे हैं तो थोड़ा सा और वेट करो, जल्दी ये बग फिक्स होने वाले। वैसे आप लोग कमेंट करके जरूर बता सकते हो आपको कौन से बग्स वगैरह फेस करने पड़े आपके डिवाइस में। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर Xiaomi 12 Pro का अगर आपके पास डिवाइस हो तो यहाँ पर आप लोग के लिए एक नया अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है, जिसका बिल्ड नंबर है miui 13.0.7.0 का ये बिल्ड नंबर रिलीज किया गया। ये जो अपडेट है पायलट यूजर को मिला ग्लोबल साइड में Xiaomi 12 Pro के लिए। तो अगर आपके पास ये डिवाइस है थोड़ा सा वेट करो, जिनको नहीं मिला है पाँच या छः दिन में आप लोगों को फिर से मिलना स्टार्ट हो जाएगा। और दोस्तों अगर आपके पास Redmi 10 Prime Plus 5G का डिवाइस जो कि Poco M4 Pro, जो कि Poco M4 के नाम से भी इंडिया में देखने के लिए मिलता है, तो ये डिवाइस के लिए इंडिया में miui 13.0.4.0 का एक नया अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है Poco M4 के लिए इंडिया में, जिसका बिल्ड नंबर है miui 13.0.4.0 का build number. Latest security patch update मिलता है, छोटे मोटे बग्स है उनको फिक्स किया गया। तो इन डिवाइस को आज अपडेट्स देखने के लिए मिले। बाकी दोस्तों यहाँ पर दो डिवाइस ऐसे जिनको अपडेट जल्दी ही देखने के लिए मिल सकते हैं। सबसे पहले बात करो Poco X2, तो Poco X2 के लिए दोस्तों अपडेट रेडी है, बस आप लोगों के लिए अपडेट किसी भी वक्त रोल आउट हो सकता है और ये अपडेट आपको आने वाले दो वीक में रिलीज कर दिया जाएगा Poco X2 के लिए इंडिया में। तो थोड़ा सा वेट करो, बाकी तो यार Xiaomi के ऊपर डिपेंड करता है कितनी जल्दी वो लोग अपडेट प्रोवाइड करा देंगे। तो आप लोग कम से कम दो वीक का टाइम पकड़ के चलो, आप लोग को जल्दी अपडेट्स देखने के लिए मिल जाएंगे। और यही बात मैं Redmi 10, 10 Prime user के लिए भी बोलूंगा कि Redmi 10 Prime के लिए भी अभी तक miui 13 update नहीं मिला है। इससे पहले जो miui 13 update मिला तो कुछ बग्स की वजह से उनको रोक दिया गया था, सभी लोग को नहीं रिलीज किया गया, काफ़ी लोग को बग्स वगैरह फेस करने पड़े तो अपडेट को सस्पेंड कर दिया गया। तो अब एक नया अपडेट आप लोगों के लिए जल्दी रोल आउट होने वाला है Redmi 10 Prime के लिए, तो आप लोग थोड़ा सा वेट करो। मुझे लगता है आपको अगस्त के स्टार्ट में miui 13 update मिलना स्टार्ट हो जाएगा Redmi 10 Prime में। हो सकता है अभी दो चार दिन में ही रिलीज कर दिया जाए Xiaomi की तरफ से। बाकी दोस्तों कोई इन्फॉर्मेशन पता चली मैं आपको वीडियो के जरिए इन्फॉर्म कर दूंगा। फिलहाल के दोस्तों जो भी अपडेट के बारे में न्यूज़ आई थी मैंने आपको इस वीडियो में बता दी, तो अगर आपके पास इनमें से कोई भी डिवाइस है जाकर चेकआउट कर लेना। आप लोग को TELEGRAM CHANNEL पर भी सारी न्यूज़ पता चलती रहेगी। और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके घंटी का बटन प्रेस कर देना ताकि अपडेट आने पर आप लोग को तुरंत पता चल जाए वीडियो के जरिए, नोटिफिकेशन के जरिए। और वीडियो पसंद आए इसको लाइक कर लेना, TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर लेना। दोस्तों इस वीडियो में इतना, मिलते हैं अगले वीडियो में।